तो कैसे होगा इस स्वागत है आप सभी का एक और नई वीडियो में। आज की वीडियो में बताने वाला हूँ मैं आपको A3 Royal Pass के सारे Rewards 1 से लेके 100 रैंक तक के, इंक्लूडिंग नए वाला 100 RP colour changing outfit. और इसके साथ साथ A3 Royal Pass आपको कब bgmi और pubg में देखने को मिलेगा ये भी आपको इसी वीडियो में पता चल जाएगा। तो सबसे पहले देखते हैं A3 rp का 100 रैंक वाला OUTFIT, जिसका नाम यहाँ पर रखा हुआ है लूना हाउल। और इसको देखने से आपको लग ही रहा होगा कि यहाँ पर इस सेट में वुल्फ वाली थीम दी गई है, जो कि देखने में काफ़ी बढ़िया लग रही है। और यहाँ पर दोबारा से इस RP में आपको ये फीमेल सेट देखने को मिलेगा। तो आप समझ पा रहे होंगे कि यहाँ पर किस ऑडियंस को ज़्यादा टारगेट किया जा रहा है। तो खैर छोड़ो, बाकी इस वाले OUTFIT का जो पूरा लुक है वो आपको आगे वीडियो में दिख जाएगा। अभी हम बढ़ते हैं RP के 1 से लेके 100 रैंक तक के Rewards की तरफ। तो जैसे कि यहाँ पर आपको ये फ्री की फिस्टा थीम देखने को मिल जाएगी और जो A3 का लोगो है वो कुछ ऐसा होने वाला है। फिर उसके बाद नेक्स्ट स्क्रीन पे आपको दो सेट देखने को मिल जाएंगे और साथ में एक शॉटगन की स्किन देखने को मिल जाएगी। और अगली स्क्रीन पर आपको और गन की skins दिखेंगी और साथ में एक ट्रिपला की स्किन भी देखने को मिल जाएगी। और फिर नेक्स्ट स्क्रीन पे अपना कलर चेंजिंग वाला जो OUTFIT है 100 RP का वो देखने को मिल जाएगा। साथ में उसके पास रखी हुई है अपनी अपग्रेडेबल Next Weapon. तो भाई इस पर किसी की नज़र नहीं जाएगी क्योंकि यहाँ पर जो 100 RP का OUTFIT है उस पर से ही नज़र नहीं हटेगी तुम्हारी। और अब इसके बाद जो A3 Royal Pass का प्राइस रहेगा वो बिल्कुल सेम होने वाला है 720 यूसी, जो कि वाउचर लगा के आपको 660 यूसी का ही पड़ जाएगा। और अब फाइनली हमारे सामने आ गए हैं 1 से लेके 100 रैंक के Rewards, जिसके लिंक्स मिले हैं हमें मैट तमीज़ा के चैनल से। तो उनके चैनल का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ जाके आप पूरी वीडियो देख सकते हो Royal Pass की। और अब जैसे कि हर एक Royal Pass में आपको रैंक 1 पे एक सेट देखने को मिलता है, तो यहाँ पर भी आपको गट्सी लास्ट सेट देखने को मिल जाएगा, जो कि कुछ ऐसा दिखता है। और वही पास से भी देख लो, क्योंकि मुझे पता ही है कि फिर नज़र कहाँ जाने वाली तुम लोगों की, बट यहाँ पर मैं इसका कवर दिखा रहा था तो वो भी देख लो यार। और अब इसके बाद कुछ यूसी, बीपी ऐसे कुछ Rewards हैं, तो उनको स्किप करके सीधा 10 लेवल पे चलते हैं। वहाँ पर आपको देखने को मिलेगी एक फार्मास की स्किन अनकैनी कार्निवल। तो ये फार्मास की जो स्किन है ये इसलिए आई है यहाँ पर क्योंकि 2.8 अपडेट में आपको देखने को मिलेगी फार्मास 2.2, जो कि मैच के टाइम पर आपको ड्रॉप में से मिलना शुरू हो जाएगी। बट ये अभी कंफर्म नहीं है तो इसको थोड़ा जाने देना। और अब बढ़ते हैं सीधा 15 रैंक पर। तो वहाँ पर आपको एक फ्री पास वालों के लिए इमोट देखने को मिल जाएगा अशेम्ड नाम से, जिसको परफॉर्म करके यहाँ पर देख लो कि हमारा जो कैरेक्टर है वो थोड़ा सा शर्मा रहा है, तो ऐसा कुछ ये इमोट होगा। और इसी लेवल पे ही लाइट पास वालों के लिए प्लेन की स्किन है यहाँ पर स्पेक्ट्रल नाइट। फिर हम थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे तो 20 लेवल पे यहाँ पर एक हेलमेट की स्किन देखने को मिलेगी, जो कि बिल्कुल मैच खा रही है हमारे रैंक 1 वाले OUTFIT से। और इसका नाम है गास्टली ग्लूम, जिसका लेवल 1, 2 और 3 कुछ ऐसा दिखेगा जो आपको स्क्रीन पे यहाँ पर दिख रहा होगा।
और अब इसके बाद थोड़ा सा आगे और बढ़ेंगे तो 25 लेवल पर यहाँ पर फ्री पास वालों के लिए एक पैराशूट की स्किन है, जो कि काफ़ी बेसिक से दिख रही है, बट ये फ्री में है तो सब चलेगा। और अब इसके बाद 30 रैंक में मिनी 14 की स्किन दिख रही है, गास्टली ग्लूम, जो कि अगर आप क्लोज से देखोगे तो कुछ ऐसे दिखेगी और इसके ऊपर पट्टी सी बंधी हुई है। और फिर इसी रैंक पे आपको एक मिथिक इमोट देखने को मिल जाएगा, नाइट्रो मैनियक। और जब आपका करेक्टर इसे परफॉर्म करेगा तो कुछ वाले ऐड की तरह लगेगा यहाँ पर।
Mentos.
और जिस वाले ऐड का रेफरेंस नहीं पता वो कमेंट करके बाकी व्यूअर्स से भी पूछ सकता है।
Mentos.
फिर 35 लेवल पर मिनी मटेरियल है, तो अब सीधा चलते हैं 40 रैंक पर, जहाँ पे आपको एक मिथिक सेट देखने को मिलता था। तो इस बार यहाँ पर आया है नाइट्रो मैनियक सेट, जिसमें आपको इसका लुक कुछ पागल से साइंटिस्ट जैसा लगेगा। और इस सेट में मूविंग इफेक्ट भी देखने को मिल रहे हैं। इसके साथ जो इसका कवर है उसको देख के यहाँ पर लगेगा पूरा इसका जोकर वाला लुक, अगर बाहर हटा दो तो। और ये सेट काफ़ी अच्छा भी लग रहा है, तो इसके लिए एक लाइक तो बनता ही है। और अब सीधे चलते हैं 50 रैंक पे, जहाँ पर आपको एक अपग्रेडेबल वेपन की स्किन देखने को मिलती थी। तो इस बार आपको एक क्रॉसबो की स्किन देखने को मिल रही है, जो कि सेम उसी तरीके से अपग्रेड होगी जैसे पिछले Royal Pass की skins अपग्रेड करी थी। और अभी यहाँ पर आपको इसका लेवल 1 देखने को मिल रहा होगा, बट जो इसका लेवल 2 और 3 है वो आपको आगे वीडियो में देखने को मिल जाएगा। तो हम नेक्स्ट रैंक के रिवॉर्ड से बढ़ते हैं, जो कि फ्री पास वालों के लिए है 55 रैंक पर। तो आपको ये वाला एपिक इमोट दिख रहा होगा, विंग इट, जिसे अगर आपका कैरेक्टर परफॉर्म करेगा तो कुछ ऐसा दिखेगा, जिसमें कुछ डांस परफॉर्म करेगा। और अगर आप 100 रैंक का OUTFIT पहन के इसे परफॉर्म करोगे तो यहाँ पर कुछ ये अलग ही दिखने वाला है। और इसके बाद इसी रैंक पर आपको एक शॉटगन की स्किन देखने को मिलेगी, एम वन ज़ीरो वन फोर, जो कि काफ़ी यूज़ की जाती है लिविक मैप में। तो अगर आपके पास इसकी स्किन नहीं है अब तक, तो इस वाले Royal Pass से आपको ये वाली स्किन भी मिल जाएगी, डेडली कार्निवल, जो कि देखने में बढ़िया सी तो लगी रही है। और अब सीधे चलते हैं 60 रैंक पे, तो वहाँ पर आपको एक बैकपैक की स्किन देखने को मिल जाएगी, क्लॉक वर्क उर्सा। तो ये कुछ ऐसे दिखेगी और इसका लेवल 1, 2 और 3 अभी आपको स्क्रीन पे दिख ही जाएगा। अब देखते हैं इस वाले आरपी का अवतार, तो ये आपको देखने को मिलेगा 65 रैंक में, जिसमें एक 100 RP वाले OUTFIT की झलक है। और इसके बाद इसी रैंक में आपको ऑर्नामेंट देखने को मिल जाएगा, जो कि आपके बैकपैक में लगेगा। फिर इसके बाद फ्री पास वालों के लिए 70 रैंक पे यहाँ पर एक सस्ती सी ड्रेस है, जो कि देखने में काफ़ी बेकार सी है, बट अगेन फ्री में है तो चलेगी। लेकिन ये जो ट्रिपला की स्किन है ये भी ज़्यादा कुछ खास नहीं है, बट ये पैसों में भी है तो मैनेज तो करना पड़ेगा अगर 100 RP का OUTFIT लेना है तो। और अब इसके बाद सीधे 80 रैंक पर आपको एक पेन की स्किन देखने को मिलेगी, जिसपे यहाँ पर एक हाथ का छाप पड़ा हुआ है, जो कि मोस्ट प्रोबेबली एक ज़ॉम्बी का ही है। तो यहाँ पर इसका नाम भी ऐसे कुछ लिखा हुआ है, कर्स्ड क्लॉ। और अब इसके नीचे देखोगे तो इलाइट पास वालों के लिए यहाँ पर एक स्मोक की स्किन है, जो कि कुछ ऐसे दिखने वाली है। और इसके साथ यहाँ पर एक मिथिक मोड देखने को मिल जाएगा, जो कि 100 RP वाले OUTFIT के लिए है, क्योंकि यहाँ पे नाम भी लिखा हुआ है लूना हाउल। और जब इसे 100 RP वाला OUTFIT पहन के परफॉर्म करोगे क्रॉसबो की स्किन के साथ, तब भाई कुछ अलग ही दिखने वाला है यहाँ पर। और अब इसके बाद बढ़ते हैं सीधा 90 रैंक पे, तो यहाँ पर आपको एक गन की स्किन देखने को मिलती थी, जैसे कि अब यहाँ पर है स्कारल की स्किन लग्जीरियस ओवरले। और इस पूरे Royal Pass में ये वाली गन की स्किन काफ़ी अच्छी लग रही है, जो कि मेरे को आरपी के लिए वर्थ इट भी लगी।
और अब फाइनली चलते हैं अपने 100 RP पे, जहाँ पे आपको देखने को मिलेगा ये lunahowlset, जिसको अगर आप पूरा 360 डिग्री घुमा के देखना चाहते हो तो देख लो, यहाँ पर कोई भी जिगल इफेक्ट देखने को नहीं मिलेगा। तो इस भ्रम में मत रहना कि यहाँ पर जिगल इफेक्ट दिखेगा एक्सूट की तरह, बट ये देखने में पूरा वैसा लग रहा है। अगर एक वर्ड आपको पता होगा, बोलना नहीं चाहता तो समझ जाओ। और यही सब थे Rewards जो आपको 1 से लेके 100 RP रैंक पर देखने को मिलेंगे नेक्स्ट A3 Royal Pass के अंदर। और ये भी देख लो 100 RP वाला जो OUTFIT है उसे रिकलर करोगे तो ये इसके कौन कौन से पार्ट यहाँ पर चेंज होने वाले हैं। तो जो आपको स्क्रीन पे दिख रहे हैं वही यहाँ पर सारे पार्ट्स हैं जो इसके कलर चेंज होंगे, और इससे हर एक प्लेयर अपना OUTFIT यूनिक बना सकता है। फिर मैंने जो आपको 50 रैंक पे क्रॉसबो दिखाया था उसकी भी स्किन आपको बेसिक अपीयरेंस में कुछ ऐसे दिख जाएगी। और उसके बाद 5 मिनी मटेरियल लगाओगे तो यहाँ पर इसकी एडवांस फॉर्म अनलॉक हो जाएगी, जिसमें इसका पूरा अपीयरेंस चेंज हो जाएगा और यहाँ पर एक सर्कस की थीम आ जाएगी। तो पहले वाले में तो दिख रहा था सिर्फ जोकर, अब यहाँ पे दिखेगा पूरा सर्कस। और इसके बाद जो इसका थर्ड लेवल है एलिमिनेशन ब्रॉडकास्ट, तो ये कुछ ऐसा दिखेगा, जिसके लिए आपको पूरा एक मटेरियल देना होगा अगर आपको एलिमिनेशन ब्रॉडकास्ट चाहिए तो। और अब आप देख सकते हो इस RP की शॉप, जिसमें आपको रिडीम करने पर एक मशेटी की स्किन देखने को मिलेगी, क्रिम्जन बोनस्लेयर, जो कि काफ़ी बेसिक सी स्किन लग रही है। और अब नेक्स्ट यहाँ पर विंगमैन की स्किन, तो फाइनली यहाँ पर आपको एक विंगमैन की अच्छी स्किन देखने को मिल रही है जो कि वाइट और पिंक थीम में है, बट जो इसका प्राइस है वो 150 रहेगा। फिर नेक्स्ट है एक बियर डिस्को ऑर्नामेंट। और इसके बाद जो अपनी थ्रोएबल की स्किन आती थी एलिमिनेशन ब्रॉडकास्ट वाली, तो यहाँ पर एक मोलोटॉप की स्किन आएगी फ्लेम गेट नाम से, जिसमें ऐसा कुछ एलिमिनेशन ब्रॉडकास्ट आपको देखने को मिल जाएगा जब आप किसी भी एनिमी को डिफीट करते हो तो। और अब फाइनली बढ़ते हैं अपने विक्ट्री डांस पे। तो A3 Royal Pass का जो विक्ट्री डांस होने वाला है उसमें आपका कैरेक्टर हाथ में ग्लो स्टिक लेकर के कुछ ऐसा डांस परफॉर्म करेगा जो कि काफ़ी यूनिक दिखने वाला है। और ये आपका विक्ट्री के टाइम पे आपको दिखेगा, बट अगर आप इसे RP शॉप से परचेस कर लेते हो तो आप इसे अपनी लॉबी में परफॉर्म कर सकते हो। और जो इसका एडवांस फॉर्म है मिथिक वर्जन, उसके लिए आपको इमोट अपग्रेड वॉन्ड से इसे अपग्रेड करना होगा। फिर इसके बाद जो इमोट आएगा आपके पास, उसमें इस इमोट के ग्लो स्टिक में यहाँ पर फ्लेयर सेट हो जाएंगी और साथ में कुछ म्यूजिक भी सुनाई देगा आपको, जो कि अभी अवेलेबल नहीं है, बट जैसे ही RP आ जाएगी वैसे ही आपको इस इमोट में कुछ यूनिक साउंड सुनने को मिल जाएगा। और फिर इसके बाद दो और मिथिक इमोट आने वाले हैं, जगल मास्टर, जो कि आपको कुछ ऐसा दिखेगा, और इसके बाद यहाँ पर एक ज़ोंबी डांस है, तो ये ज़ोंबी का डांस आप परफॉर्म करोगे अगर ये इमोट यूज़ करते हो तो। और अब फाइनली बात करते हैं इस RP की Release date की। तो अभी A2 Royal Pass में जो अपनी एंड डेट दिख रही है 13/9, मतलब कि 13 सितंबर, उसकी नेक्स्ट डेट यानी कि 14 सितंबर को आपको ये वाला Royal Pass देखने को मिल जाएगा pubg Mobile के अंदर, जो कि कंफर्म हो गया है इस वाली लीक वीडियो से, जहां पर आपको कुछ कोरियन लैंग्वेज में डेट लिखी दिख रही होगी 2023 9/14।
और अगर आप इस लैंग्वेज को ट्रांसलेट करते हो तो यहाँ पर इसका मतलब होता है 14 सितंबर 2023 new season and new royal pass are coming, जो कि यहाँ पर ट्रांसलेट करके यही रिजल्ट आ रहा है। तो आप इसे कंफर्म डेट मान सकते हो यहाँ पर। और अगर bgmi की बात करें तो वहाँ पर 2.8 अपडेट जैसे ही आ जाएगा तो उसके एक महीने बाद आपको ये वाला Royal Pass देखने को मिल जाएगा, जो कि मोस्ट प्रोबेबली यहाँ पर डेट होगी नवंबर फर्स्ट। तो ये था मुझे जो आपको इस वीडियो में बताना था। अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो इस वीडियो को Like करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में pubg और bgmi के नए अपडेट और टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।